नमस्कार दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। आज है 2 JULY 2020 और 2 JULY 2020 से जितने भी CURRENT AFFAIRS के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का PDF हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में पटना उच्च न्यायालय में एडिशनल सॉलिसिटर जनरल के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? तो एडिशनल सॉलिसिटर जनरल के तौर पर नियुक्त किए गए हैं दोस्तों doctor Krishnanandan Singh. A option इसका सही हो गया, ठीक है। और केंद्रीय विधि व न्याय मंत्रालय के द्वारा वरीय अधिवक्ता डॉक्टर कृष्णनंदन सिंह को पटना उच्च न्यायालय में एडिशनल सॉलिसिटर जनरल नियुक्त किया गया है और इनकी नियुक्ति वरीय अधिवक्ता एस डी संजय के स्थान पर किया गया है। और डॉक्टर कृष्णनंदन सिंह शिवहर जिला के निवासी हैं। अब दोस्तों नाम आया शिवहर का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो दोस्तों ये आ गया बिहार का मैप और ये जो पर्पल कलर का एरिया देख रहे हैं, छोटा सा जिला, ये है शिवहर जिला। और शिवहर जिला देखिए दो जिला से सटा हुआ है, ये दो जिला के बीच में है यह, पूर्वी चंपारण और सीतामढ़ी, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया शिवहर का, तो चलिए इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। तो शिवहर जिला दोस्तों मुजफ्फरपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है, मुख्यालय इसका शिवहर ही हो गया। और यहाँ का प्रमुख फसल धान, गेहूं, गन्ना है। शिवहर बिहार का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला है, जिसका जनसंख्या घनत्व है 1880 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर और क्षेत्रफल के अनुसार बिहार का सबसे छोटा जिला है शिवहर, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, राज्य के किस जिला में स्थित एक उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय में ज्ञान बगीचा बनाया गया है, ठीक है। तो यह बनाया गया है कैमूर जिला में, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और इस बगीचे में दोस्तों गणित के सूत्र, विज्ञान के सिद्धांत, व्याकरण के संधि व समास, ये सारा कुछ बगीचे में दर्शाया गया है। और कैमूर के कटरमाला प्रखंड के मोहनिया में स्थित है यह उत्क्रमित उच्च माध्यमिक विद्यालय और डेढ़ एकड़ में फैला हुआ है यह बगीचा। इस बगीचे में फल फूल के पौधे के साथ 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 विषय संबंधी जानकारियां भी लोहे के छोटे छोटे पट्टे पर लिख कर लगाया गया है। और इस स्कूल को टीचर्स ऑफ बिहार वेबसाइट पर भी जगह मिला है। अब दोस्तों यह है कैमूर जिला में, तो चलिए कैमूर के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों ये रोहतास के जस्ट बगल में है कैमूर जिला, ठीक है। इस जिला का सीमा दो जिला से सटा हुआ है, बक्सर से और रोहतास से, ठीक है। अब चलिए कैमूर के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। तो दोस्तों कैमूर जो है ये पटना प्रमंडल के अंतर्गत आता है और पटना प्रमंडल के अंतर्गत छह जिला आता है, ठीक है। पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और कैमूर। कैमूर जिला का मुख्यालय दोस्तों भभुआ में है। कैमूर जिला का स्थापना उन्नीस में हुआ है। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कैमूर है, जिसका जनसंख्या घनत्व है चार सौ अट्ठासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। यहाँ का प्रमुख फसल धान, मक्का, गेहूं और गन्ना है। कैमूर में बलथर मृदा पाई जाती है और यहाँ का नदियाँ जो है ये कर्मनाशा और दुर्गावती है। कैमूर जिला का प्रमुख खनिज लाइमस्टोन और पाइराइट्स है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में 2019 की वन रिपोर्ट के अनुसार बिहार के कितने बिहार के कितने वन क्षेत्र में वन है, ठीक है। तो 6877 वर्ग किलोमीटर में बिहार में वन क्षेत्र है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और यह राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का सात दशमलव तीन प्रतिशत है। और बिहार में संरक्षित वनों का क्षेत्रफल जो है छह हजार एक सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है, जो कि यह बिहार के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का छह दशमलव छह प्रतिशत है। 2022 तक दो सत्रह प्रतिशत हिस्से जो है ये हरित आवरण बनाने का लक्ष्य रखा गया है बिहार का। और देश में सबसे अधिक वन वाला क्षेत्र जो है ये उत्तराखंड में है, यहाँ इकहत्तर दशमलव एक प्रतिशत वन क्षेत्र है। और सबसे कम वन क्षेत्र क्षेत्र वाला जो है ये हरियाणा है, जहाँ पे कुल क्षेत्रफल का साढ़े मात्र साढ़े तीन प्रतिशत वन है। अगला प्रश्न है, हाल ही में आईआईटी पटना के निदेशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आईआईटी पटना के निदेशक के पद पर नियुक्त किए गए हैं professor Pramod Jain. B option इसका सही हो गया। और professor Pramod Jain IIT BHU के भी निदेशक है और इन्हें आईआईटी पटना का भी निदेशक बनाया गया है। आईआईटी पटना के वर्तमान निदेशक जो प्रोफेसर पुष्पक भट्टाचार्य थे, इनका कार्यकाल समाप्त हो गया है और इन्हीं के जगह पे प्रोफेसर प्रमोद जैन को आईआईटी पटना का निदेशक बनाया गया है। अगला प्रश्न है, बिहार के सभी डाकघरों में खुलने वाले कॉमन सर्विस सेंटर में कितने योजनाओं का लाभ इस सेंटर से लिया जा सकता है? तो दोस्तों एक सेंटर से मतलब एक ही छत के नीचे नब्बे योजनाओं का लाभ लिया जा सकता है, जो कि सारे योजना बिहार सरकार के अंतर्गत है, ठीक है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और इस योजना की शुरुआत पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे दस डाकघरों से की गई है और राज्य सरकार के द्वारा संचालित नब्बे योजनाओं का लाभ इस कॉमन सर्विस सेंटर से लिया जा सकता है। लेकिन आने वाले समय में तीन सौ सेवाएं को जोड़ा जाएगा इस कॉमन सर्विस सेंटर से और डिजिटल इंडिया के तहत खोला जाएगा ये सभी कॉमन सेंटर। अगला प्रश्न है, किस फिल्म अभिनेता के द्वारा सोशल मीडिया पर जस्टिस फॉर सुशांत अभियान चलाया जाएगा? तो जस्टिस फॉर सुशांत अभियान चलाया जाएगा शेखर सुमन जी के द्वारा सोशल मीडिया पे। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। और हाल ही में शेखर सुमन जी पटना के दौरे पे आए हुए आए थे और उन्होंने पटना स्थित सुशांत सिंह के आवास पर भी गए आवास पर भी गए और वहाँ पे उनको श्रद्धांजलि भी अर्पित की और वहीं पे मीडिया से मुखातिब होते हुए उन्होंने इसकी घोषणा की कि जस्टिस फॉर सुशांत अभियान चलाया जाएगा सोशल मीडिया पे।
अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की अवधि को कितना बढ़ाया गया है जिससे बिहार के आठ करोड़ इकहत्तर लाख लोग लाभान्वित होंगे? तो दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना की अवधि को पाँच माह बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और इस अवधि को पाँच माह बढ़ने से दोस्तों बिहार के आठ करोड़ इकहत्तर लाख लोगों को लाभ होगा, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसका सही हो गया। अगला प्रश्न है, और दोस्तों इस प्रश्न को मैंने कल के वीडियो में भी शामिल किया था क्योंकि 30 तारीख के प्रभात खबर में दिया गया था, इसका लिमिट था दोस्तों 80 वर्ष दिया गया था, लेकिन संशोधित करके अब इस प्रश्न का जो एज था वो इस प्रश्न में जो एज दिया गया था वो पैंसठ वर्ष कर दिया गया है। तो चलिए फिर देखते हैं। तो फिर से प्रश्न को देख लेते हैं कि विधानसभा चुनाव में किस उम्र से अधिक के लोगों को वोट देने के लिए पोस्टल बैलेट की व्यवस्था की जाएगी? तो सही उत्तर इसका ए हो गया, पैंसठ वर्ष से अधिक, ए ऑप्शन इसका सही हो गया। और यह सुविधा विकलांग मतदाताओं को भी उपलब्ध कराया जाएगा। और भारत में कोरोना वायरस के प्रकोप के बाद बिहार पहला ऐसा राज्य होगा जहां विधानसभा चुनाव होंगे और बिहार के मतदाता संशोधित नियमों से सबसे पहले लाभान्वित होंगे, ठीक है। यानी सबसे पहले लाभ लेने वाला बिहार का मतदाता होगा संशोधित नियमों का। तो दोस्तों ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं कल के रिवीजन के तरफ। तो कल के रिवीजन का पहला प्रश्न था, एक भारत श्रेष्ठ भारत योजना के तहत किस राज्य के पुलिसकर्मी बिहार आकर यहाँ के पुलिसकर्मी व पुलिस अधिकारियों से यहाँ के कानून व्यवस्था के बारे में जानेंगे? तो त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। तो सी ऑप्शन सही हो गया इसका, उपयुक्त दोनों। और कल का दूसरा प्रश्न था, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस जिला में अटल अकादमी खोलने जा रही है? तो यह पटना में खुला खोला जाएगा अटल अकादमी। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। तो कल के प्रश्न के दोनों उत्तर का आंसर हो गया सी। आज का रिवीजन का प्रश्न है, किस जिले में स्थित नोनगढ़ टीला को पुरातत्व विभाग के द्वारा सुरक्षित स्थल घोषित किया जाएगा? और दोस्तों आज का दूसरा प्रश्न है, देश में पहली बार बिहार के किस स्टेशन पर यात्रियों के लिए डिस्पोजेबल बेडरोल की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा है, हेल्पफुल लग रहा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें। और दोस्तों इस वीडियो का अगर आप ऑडियो सुनकर रिवीजन करना चाहते हैं तो खबरी एप्लीकेशन पे HAMARA BIHAR चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वहाँ पे प्रतिदिन शाम में इस वीडियो का ऑडियो अपलोड किया जाता है जिसे सुनकर आप रिवीजन कर सकते हैं। और खबरी एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहाँ से अगर आप पहले से ही खबरी एप्लीकेशन डाउनलोड किए हुए हैं तो लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट HAMARA BIHAR चैनल पे जा सकते हैं।
और या अभी तक आपने खबरी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक के थ्रू आप खबरी एप्लीकेशन डाउनलोड भी कर सकते हैं, या आप डायरेक्ट प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ऑडियो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, वहाँ पे आपको एम पी थ्री ऑडियो वर्जन में ढेर सारा G K G S current affairs का ऑडियो मिल जाएगा, जिसे सुनकर आप पढ़ाई कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं। और दोस्तों अचानक कल मेरा तबीयत खराब हो जाने के कारण सिर्फ BIHAR CURRENT AFFAIRS का ही वीडियो अपलोड कर सका और राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय CURRENT AFFAIRS का वीडियो अपलोड नहीं कर सका, ठीक है। लेकिन उसका PDF तैयार है। PDF आज हम लोग आपको आज के जो राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय CURRENT AFFAIRS का वीडियो होगा उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे लिंक, वहां से आप आ, कल के राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय CURRENT AFFAIRS का PDF डाउनलोड कर सकते हैं। या अभी हम थोड़ी देर में इसको टेलीग्राम पे भी पोस्ट कर देंगे, वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।